नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल मी सहेली पर। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सूजी से बनाए जाने वाली चकली की रेसिपी। तो ज़्यादातर चकली हम लोग बनाते हैं फ्राई करके तो ज़्यादा से ज़्यादा एक महीना या डेढ़ महीना उसे खा सकते हैं, नहीं तो वो ख़राब होने लगता है। आज जो मैं चकली बना के आपको दिखाने वाली हूँ, उसे आप जितना समय तक चाहे उतना समय तक रख सकते हैं, चाहे वो साल भर हो या दो साल हो, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो ये सूजी हमारा बारीक वाला है तो इसे पीसना नहीं है। यदि आपके पास मोटा वाला सूजी है तो उसे थोड़ा सा मिक्सी में डाल के अच्छे से पीस लीजिएगा, उससे आपका चकली जो बनेगा बिल्कुल अच्छा बनेगा और टूटने का डर नहीं रहेगा। आपको जितना भी सूजी का इस्तेमाल करना है, आप किसी भी बर्तन से, कप से या कटोरी से नाप के ज़रूर लीजिएगा। इससे क्या होगा, जब इसमें पानी डालिएगा उसका आपको अंदाज़ा रहेगा कि इसके साथ कितना पानी हमारा जा रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर एक कप सूजी ली हूँ और एक कप का ही बना के आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ। आप इसी हिसाब से ज़्यादा या कम बना सकते हैं। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। साथ साथ में जो छोटा सा घंटी है सब्सक्राइब बटन के बगल में, उसे भी ज़रूर दबाइएगा, तब अगला वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगा और मैं जब भी वीडियो डालूँगी आप उसे देख पाएंगे। अभी जो भी बर्तन में आपको बनाना है चकली, बर्तन ले लेना है और उसी में डायरेक्टली आपको सूजी को छान लेना है। इसमें कोई भी गुठली होगा या कुछ दाना वगैरह होगा तो वो अच्छे से निकल जाएगा। तो सूजी को अच्छे से छान के ले लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर सूजी हमारा बिल्कुल छन चुका है और अभी इसी बर्तन में हमें डाल देना है पानी को। तो सूजी का जैसे एक कप हमारा सूजी है तो इसमें जाएगा डेढ़ कप पानी। पानी भी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है और कम भी नहीं डालना है। तो उसी कप से, सेम कप से एक कप और आधा कप पानी इसमें डाल देती हूँ। तो पहले एक कप डाल के देख लेती हूँ कि इसमें और भी पानी जाएगा या नहीं जाएगा। सूजी बहुत ज़्यादा पानी सोखता है तो इसके लिए इसमें डेढ़ कप पानी जाएगा, नहीं तो ये बराबर ही पानी पड़ता है। एक कप सूजी तो एक कप पानी। तो देखिए फ्रेंड्स, अब ये बहुत ज़्यादा सूखा सूखा सा हो गया है तो इसमें आधा कप पानी और डाल के अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। पूरा भर के नहीं है, देखिए आधा ही है, ज़्यादा मत डालिएगा, ज़्यादा डालिएगा तो बहुत ज़्यादा गीला गीला सा हो जाएगा। जब आप इसका चकली बनाएंगे तो उसका शेप बहुत अच्छे से नहीं आएगा। अब इसमें डाल देना है स्वाद के अनुसार नमक। और सारे चीज़ को साथ साथ में मिलाते भी जाना है। अब नमक के बाद इसमें जाएगा खाने वाला सोडा, मीठा सोडा थोड़ा सा। उससे क्या होगा, चकली आपका बहुत अच्छा फूलेगा जब आप इसे फ्राई करेंगे और हल्का भी लगेगा खाने में। तो थोड़ा सा यहाँ पर डाल देती हूँ एक चुटकी, यानी एक पिंच, बस थोड़ा सा।
ज़्यादा नहीं डालना है, ज़्यादा डालने से क्या होता है, इस, इसमें टेस्ट भी बिगड़ जाएगा, हल्का कड़वा सा हो जाएगा और जब आप फ्राई करेंगे तो उसका कलर भी लाल हो जाएगा। तो बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा सा डालना है। आप दो कप का बना रहे हैं तो दो चुटकी डालिएगा, एक कप का बना रही हूँ तो एक चुटकी डाली हूँ। इसी अनुसार से आप ज़्यादा कम का सेट कर लीजिएगा। अब इसमें डाल देना है साथ में ही, अभी चढ़ा दी हूँ इसे चूल्हे पर। अब इसमें जाएगा जीरा। जीरा डालने से क्या होगा, इसमें थोड़ा सा कलर आएगा और स्वाद भी बहुत अच्छा आता है जीरा से। और भी मसाला डलेगा लेकिन अभी नहीं, बाद में। तो देखिए अब इसे लगातार चलाते हुए पकाना है जिससे कि सूजी बिल्कुल भी कच्चा ना रहे। तो गैस के फ्लेम को कम ही रखिएगा और आराम से इसे पकाइएगा। सूजी है बहुत ज़्यादा गा, जल्दी गाढ़ा हो जाता है, तो इस बात का भी आपको ध्यान देना है। आप ज़्यादा से ज़्यादा समय दे के इसे पकाइएगा। यदि कच्चा रहेगा सूजी, जब आप चकली बनाएंगे तो वो सूखने के बाद टूट जाएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक भी कर दे साथ में, और नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक कर दे सब्सक्राइब करने के बाद, तभी अगला वीडियो आप तक पहुंच पाएगा। और पहले से जो कोई हमें हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रखे हैं उनका तहे दिल से धन्यवाद हमें सपोर्ट करने के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स, अब इसमें डाल देती हूँ जीरा। जब हल्का सा ये गर्म हो गया है तब इसके साथ ही जीरा डाल दी हूँ। जीरा डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करते जाना है। चकली बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनता है, तो आप भी ज़रूर बनाइए इसे। कुछ ही समय लगेगा, बहुत अच्छे से सूजी हमारा गाढ़ा होने लगता है। इसके बाद इसमें ढक्कन लगा लगा के इसे पकाना है। जितना अच्छा से ये पक जाए उतना अच्छा से इसे आप पका लीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी ये थोड़ा हल्का सा गीला है तो इसमें ढक्कन लगा के छोड़ दूंगी थोड़ा सा, जिससे कि सूजी हमारा बहुत अच्छे से पके और बिल्कुल भी जले ना। तो दो तीन सेकेंड, दो तीन सेकेंड ढक ढक के बीच बीच में खोल खोल के चेक करते हुए पकाना है। एक बार आप ढक के छोड़िएगा नहीं बहुत समय के लिए, नहीं तो ये बहुत जल्दी अंदर में चिपकेगा और इसमें गांठ पड़ जाएगा। यदि गांठ पड़ जाएगा तो इसका चकली बनाना मुश्किल हो जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं बचा है, बहुत अच्छा से सूजी हमारा चिपचिपा भी हो चुका है, यानी बहुत अच्छे से ये पक चुका है, आप देख पा रहे हैं। तो अभी गैस को बंद कर देती हूँ और गैस को बंद करने के बाद थोड़ा देर इसे ढक देना, जिससे ये थोड़ा सा ठंडा भी हो जाए और अच्छे से पक जाए।
तो देखिए फ्रेंड्स, इसे मैं गैस से नीचे उतार के रख दी हूँ और ये ठंडा भी हो चुका है, देख पा रहे हैं, बहुत अच्छा चिपचिपा भी है। तो अभी क्या करना है, इसे अच्छे से मिक्स करना है, क्योंकि इसे मिक्स नहीं कीजिएगा तो इसमें जो गांठ गांठ सा है वो जब आप चकली बनाएँगे तो वो सांचे में जाके फंसेगा। तो इसके बारीक करने के लिए आप ग्लास का ही इस्तेमाल करें, बहुत अच्छा इससे मैश होता है। तो इस तरीके से अच्छे से इसे दबा दबा के एकदम स्मूथ कर लेना है। देखिए सिर्फ इसमें अभी जीरा और नमक ही डाला गया है, बाकी का मसाला ये प्रोसेस करने के बाद ही डालिएगा, नहीं तो मसाला का फ्लेवर इसमें बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाएगा और उतना अच्छा नहीं लगेगा खाने में। तो देखिए यहाँ पर अच्छे से मैं चिकना कर ले रही हूँ इसे। तो यहाँ पर बहुत अच्छे से ये चिकना हो गया। देखिए कितना चिपचिपा भी हो गया। चिपचिपा जितना रहेगा उतना अच्छा से चकली आपका सेट होगा, बिल्कुल भी टूटेगा नहीं। अब इसमें डाल दी हूँ थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर और साथ ही में थोड़ा सा कलौंजी भी डाली हूँ। तो फ्रेंड्स इसे अच्छे से हाथ से मिक्स करके इस तरीके का रोल बना लेना है। देखिए, और इसे सांचे में भर लेना है, जो कि चकली वाला सांचा होता है आपके पास है तो आप इसी से बनाइए, यदि आपके पास नहीं है तो आप किसी भी चीज़ का खाली पैकेट में भर के और बना सकते हैं, उससे भी अच्छा बनता है। सिर्फ आपका इसमें जो शेप आएगा चकली का वो थोड़ा नहीं आता है, प्लेन प्लेन सा बनता है, लेकिन बन जाएगा दोनों ही तरह से। चकली बनाने वाला जो ऐसा वाला होल वाला होता है उससे डालना होता है। तो सारे में पहले अच्छे से थोड़ा सा तेल लगा के ग्रीस कर लीजिए, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा चिपक जाता है। अब इससे ही चकली बना के दिखाती हूँ। तो इसी तरीके से आप भी चकली बनाएं। इसमें सफ़ेद तिल भी डाली हूँ तो आप भी डालिएगा। सफ़ेद तिल, जीरा, कलौंजी, ये सब थोड़ा थोड़ा सा डालने से इसमें टेस्ट अच्छा आता है। अब इसे बंद कर देना है। तो आपको मैं चकली बना के इसी प्लेट में दिखा रही हूँ। आप ज़्यादा मात्रा में बनाएंगे तो किसी भी पॉलीथीन के ऊपर बनाइएगा, बहुत अच्छे से चकली सूख जाएगा आपका। और तो इसमें थोड़ा सा तेल लगाना होगा, हल्का सा तेल लगा के इसे चिकना करके उसके बाद बना के दिखाती हूँ। ऐसे तो ये चिपकता नहीं है, बहुत अच्छे से इसका शेप आप दे दीजिए चकली का। देखिए इस तरीके से घुमाते जाइए। आटा जितना अच्छा से आप तैयार करेंगे बिल्कुल भी चकली आपका बीच से टूटेगा नहीं, जैसे बनाते वक्त भी टूट जाता है। यदि अच्छा से ये मिक्स नहीं किया रहेगा तो बनाते वक्त भी टूट जाएगा। बनाने के बाद अच्छे से इसे चिपका दीजिए। देखिए कितना सुंदर लग रहा है देखने में। एक चकली और बना के दिखाती हूँ। जब इस तरीके का हो जाए तो आप उसे हाथ से अच्छे से शेप दे दीजिए मोड़ के।
इसी तरीके से सारे चकली को बना के डाल देती हूँ धूप में सूखने के लिए। जब अच्छे से हमारा चकली सूख जाएगा फिर मैं आपको दिखाऊँगी। देखिए कितना अच्छा बना है। तो चलिए सूखने के लिए डाल देती हूँ, उसके बाद आपको दिखाऊँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर चकली हमारा सूख के तैयार हो गया है। धूप अच्छा था तो जल्दी ही सूख गया, फिर भी तीन से चार दिन सूखने में लग जाता है क्योंकि ये मोटा मोटा होता है। अच्छे से नहीं सूखेगा तो ये ख़राब हो जाएगा जब आप इसे लंबे समय तक रखेंगे तो। तो चलिए अब एक दो चकली को फ्राई भी करके आपको दिखाती हूँ कि चकली फ्राई करने के बाद कैसा बनता है। चकली फ्राई करने के लिए तेल हमारा बहुत अच्छे से गर्म है। अब इसमें डाल देना है चकली को। दोनों तरफ़ से अलट पलट करते हुए अच्छे से फ्राई कीजिएगा, अंदर तक सिकना चाहिए, नहीं तो वो कड़ा कड़ा सा लगेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर चकली को फ्राई करके तैयार कर ली हूँ। बहुत ही क्रिस्पी बना है तो आप भी इसे ज़रूर बनाएँ। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, भूलिएगा नहीं। मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.